तो गाइज हम आज बात करने वाले हैं पिंग Website के बारे में। जैसे दोस्तों हम Website में कोई भी ब्लॉग पोस्ट पोस्ट करते हैं, ठीक है, लिखते हैं उसको अच्छे से और पोस्ट करते हैं, लेकिन वो इंडेक्स नहीं होती है गूगल में। जिस तरह से आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो क्या होता है कि जैसे यहाँ पे देख सकते हैं आप डिस्कवर करंटली नॉट इंडेक्स करके आ रहा है, तो वो इंडेक्स नहीं हो पाती गूगल में। तो गूगल को पता नहीं चलता कि आपने कुछ एडिट कर रखा है या पोस्ट सेंड कर वो कर दिया है, तो गूगल उसको इंडेक्स नहीं करता है, ठीक है, कई बार। तो आपको गूगल को बताना होता है कि हाँ मैंने इंडेक्स जो पोस्ट है वो एडिट करी हुई है या नई पोस्ट लिखी है, प्लीज़ आप इसे इंडेक्स करें। तो या तो आप इंस्पेक्ट करके यहाँ पे रिक्वेस्ट इंडेक्स कर सकते हैं, या फिर क्या कर सकते हैं आपकी ये जो पिंग Website होती है इनमें अपना यूआरएल दे दे के डिफरेंट डिफरेंट जो सर्च इंजन होते हैं और जो वेबसाइटें होते हैं उनको पिंग सेंड कर सकते हैं। तो जो यूआरएल होंगे वो उनके पास आ जाएंगे। जब उन Website को क्रॉल करेगा गूगल तो आपके जो लिंक होंगे वहाँ पे वो देख लेगा और आपकी Website को प्रायोरिटी देगा वो इंडेक्स करने में। तो इसके लिए इंडेक्स में हेल्प करते हैं पिंग, ठीक है। तो इसलिए आपको पिंग ये डिफरेंट डिफरेंट वेबसाइटों में जरूर से सेंड करना चाहिए अगर आपके साथ ये दिक्कत आ रही है तो। तो आपको क्या करना है, सबसे यहाँ पे बहुत सारे बहुत सारे हैं वेबसाइटें ऐसी, लेकिन मैं रिकमेंड करूंगा आपको दो Website है जिसमें आपको ज़रूर से करना चाहिए। मैं आपको ऑटोमेटिक सिस्टम भी बता दूंगा कि आपको कुछ करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी। जैसे आप कोई पोस्ट क्रिएट करेंगे, एडिट करेंगे, अपडेट करेंगे, वो डायरेक्टली उनको सेंड हो जाएगी, वो भी बताऊंगा। वैसे मैनुअली बता लेता हूँ मैं आपको। तो सबसे पहले आता है दोस्तों पिंगोमैटिक, ठीक है, पिंगोमैटिक डॉट कॉम। तो यहाँ पे आ जाना आपको, यहाँ पे आपको अपना ब्लॉग का नाम दे देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे ब्लॉग के नाम की जगह अपना कीवर्ड डाल देता हूँ और यूआरएल डाल देता हूँ। यहाँ पे मैंने यूआरएल कॉपी कर लिया और यहाँ पे ब्लॉग होम पेज है ना, यहाँ पे मैंने यूआरएल डाल दिया। उसके बाद क्या करना है, अगर ये सिलेक्ट नहीं हो रखी है तो चेक ऑल पे क्लिक करना है, ये सारे चेक मार्क हो जाएंगे। उसके बाद सेंड पिंग पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेंड पिंग पे क्लिक करोगे तो ये जो पिंगोमैटिक है ये इन इन वेबसाइटों में आपका जो यूआरएल है वो सेंड कर देगा, पिंग सेंड कर देगा यूआरएल का, ठीक है। तो जैसे ये जो चार बता रखे हैं इनमें हो जाएगा। जब गूगल इन चार Website में आएगा तो वहाँ पे आपकी Website का जो यूआरएल होगा वो मिलेगा, तो गूगल उसको क्रॉल करने में प्रायोरिटी देगा, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे एक और है पिंग योर यूआरएल फ्री, ठीक है, ये पिंगलर का वो Website है, पिंगलर डॉट कॉम। तो यहाँ पे भी आप इस तरह से सबमिट कर सकते हैं। तो ये कहाँ कहाँ पे सबमिट करता है, यहाँ पे देख सकते हैं कितनी सारी, कितनी बड़ी वो है लिस्ट है। तो ये सारी जगह यहाँ पे इनको पिंग सेंड करता है ये वाला Website पिंगलर, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना यूआरएल दे देना है और यहाँ पे दे देना आपको अपना कीवर्ड। यहाँ पे आपको कीवर्ड पेस्ट कर देना है, ठीक है। कीवर्ड पेस्ट करने के बाद यहाँ पे आपको अपनी कैटेगरी चूज कर लेनी है, आपकी कौन सी कैटेगरी है, पिंग पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे ये स्टार्टिंग पिंग प्रोसेस बता रहा है। यहाँ पे ये दो मिनट का टाइम लेता है, ये दो मिनट का टाइम ले रहा है। तो जैसे दो मिनट का टाइम कंप्लीट हो जाएगा तो ये पूरा पिंग आपका सेंड हो जाएगा। तो इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट जो पिंग Website होते हैं उनमें अपने यूआरएल को सेंड कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास एक स्मॉल आईसीओ टूल है, उसके बाद फीड बर्नर है, यहाँ पे आप सेंड कर सकते हैं। यहाँ पे क्या करना है, आपको अपनी Website का यूआरएल देना है और पिंग फीड बर्नर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास है इंडेक्स किंग्स डॉट कॉम, यहाँ पे भी सेम है, यहाँ पे आप अपने बहुत सारे यूआरएल दे सकते हैं और रैपिड इंडेक्स पे क्लिक करके इंडेक्स कर सकते हैं। और इसी तरह से टोटल पिंग है हमारे पास, पिंग डॉट इन है, ये भी सेम इसी तरह से है। और ये, ये एक और है ब्लॉग प्लिंगर डॉट कॉम। तो इसी तरह से ये पांच हम मैंने यहाँ पे बता रखे हैं आपको यूआरएल पिंग करने के लिए। तो इस तरह से अगर आप मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली जाके आप कर लें इनको। तो यहाँ पे ये स्टार्टिंग पिंग हो गया है, ओके ओके बता रहा है, देखिए सारे में इसने पिंग सेंड कर दिया, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि आपके जो यूआरएल है उनका इंडेक्स होने का चांस ज़्यादा बढ़ जाएंगे। इसको दोस्तों आप ऑटोमेटिक भी कर सकते हैं। आपको क्या करना है, जहाँ जहाँ भी ये जो Website होती है क्या करती है कि ये स्पेसिफिक जैसे ये जो यूआरएल है ये Website है blog search dot google dot C L ping R P C two, इस तरह की ये जो यूआरएल है इनको पिंग भेज दिया कि ये जो स्पेसिफिक यूआरएल है ये पोस्ट हो चुका है या अपडेट हो चुका है, आप इसे क्रॉल कीजिए, ठीक है। तो बस यही काम होता है इसका। तो आप इसको ऑटोमेटिक कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में ये सारा पूरा ये आपको दे दूंगा, तो आपको सबको इसको कॉपी कर लेना, ठीक है। इसको सारा को कॉपी कर लेना। कॉपी करने के बाद आपको अपने WordPress में आ जाना है। WordPress में WordPress के डैशबोर्ड में आना है और यहाँ पे आने के बाद आपको सेटिंग पे क्लिक करना है और सेटिंग पे और यहाँ पे राइटिंग पे, राइटिंग पे क्लिक करना है, उसको नीचे आ जाना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं R P C Pingomatic dot com, यहाँ पे हमारे पास एक ही आ रहा है, ठीक है। ये दोस्तों पिंग Website है, ये जो WordPress है ओनली एक ही इसको यूज़ करता है। तो यहाँ पे आप अलग-अलग वो यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है, जितने भी मैंने बता रखे हैं यहाँ पे एंटर कर देना है और कंट्रोल बी करके पेस्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारे यूआरएल हमारे आ गए। जो ये काम कर रहे थे, ये जो Website काम कर रही थी, वो अब हमारा WordPress काम करेगा। इसको सेव चेंजेस पे क्लिक करते हैं, ठीक है। चेंज सेव चेंजेस हो गया। अब इतने सारे हो गए तो आपको अब मैनुअली करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। जब भी आप अपडेट करोगे तो मैनुअली आपको नहीं ज़रूरत पड़ेगी।
ऑटोमेटिकली WordPress इनको पिंग सेंड कर देगा इन सारी जगह, ठीक है। तो ये दोस्तों ऑटोमेटिक करने का तरीका था। मैनुअली करना चाहते हैं तो आप मैनुअली जाके, ये मैंने वेबसाइटें बता दी आपको, पांच वेबसाइटें हैं, ठीक है। बेसिकली अगर आप ये तीन वेब चार वेबसाइटों में भी करते हैं, जैसे फीड बर्नर हो गया और स्मॉल एसईओ टूल ये जो है इसमें भी कर सकते हैं, है ना, और ये पिंगलर और पिंगोमैटिक, ये चार पांच जो पिंग Website है ये बहुत ही अच्छी Website है, लोग ज़्यादातर इन्हीं का यूज़ करते हैं, तो इनमें आप सेंड कर सकते हो। तो दोस्तों बस वीडियो यहीं तक था। अगर आपको वीडियो किसी भी कारण से पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और Share कर देना और कमेंट में बता देना कि आपको किस तरह का वीडियो लगा। अगर आपको कुछ और जानना चाहते हैं या कुछ दिक्कत आ रही है आपको ब्लॉगिंग के रिलेटेड में, वो आप मेरे से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं उसको पूरी पूरी कोशिश करूँगा उसको रिजॉल्व करने की, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।